दुसरे को तुफेता हाइफ देने चाहिए और फूल देने चाहिए चॉकलेट से नी चाहिए अच्छी बात है इससे आप थोड़ा सा रलैक्स फील करते हैं बट ये मैंने ही कहती ही के वैलेंटाइन डे को ही वैलेंटाइन डे मनाए हर दिन वैलेंटाइन डे मनाए हर दिन मह महब्बत का दिन मनाए। वो बहुत लोगों ने मुझसे फर्माइश की और मुझे कहा कि अक्तर हुसेन कुरेशी साब अमारे स्टूडियो में आय थे पिछले जुमें तो उनका प्रोग्रम जह बहुत पसंद किया था उनों ने कहा कि आप जो हमें तुडे रॉक में ज़रूर दिखाए नात के हवाले अब अब अज़र हैं आपके खिदमत पर हमारे साथ जो हमारे तजियकर मौजूद होंगे उनसे जो है वो हमारे अनलिस्ट यहां पर मौजूद होंगे वो बताएंगे कि क्या मौमलत क्या हाला चल रहे हैं और पाकिस्तान अब कहा सरवाइफ करता नजर आ रहा है तो अभी कि एक ब्रेक ब्रेक के फौरी बात बलते हैं हमारा उसूल हमारी सहाफत इंसानियत इसलामियत पाकिस्तानियत टीवी चुटे खबर सबसे पहले वेलकम बैक नाजरीन वापस आगे हैं आप देख रहे हैं तोडे मौनिंग विध डॉक्टर नभी हाली खान और जैसे के अभी मैं थोड़े देर पहले भी आपसे बात कर रही थी कि आज हम जो है वो हम पॉलिटिकल हवाले से भी बात करेंगे करंट सिचुशन के हवाले से अब करंट सिचुशन के हवाले से तो सबी जगा पर बात हो रही है मगर अगे क्या होगा अगला लाही अमल क्या होगा या क्या होना चाहिए अवाम के रिलीफ की अगर हम बात करते हैं पॉलिटिकल इशियूस पे बात करते हैं हम सोशल इशियूस पे बात करते हैं तो ये तो बढ़ते जा रहे हैं रोज पर रोज बढ़ते जा रहे हैं एक दूसरे के साथ जो है वो हो चुकी है उस पर जो है वो तो जो जो ने करना था वो तो कर गए अब हमने क्या करना है हम अगर आकर बैठे हैं तो हमें क्या लाही अमल एक्तियार करना है हमें अपने अलफाज पे अपने अंदाज पे किस तरह कंट्रोल करना है या आगे क्या देख रहें कुछ किछड़ी है तनकीत बराए इसलाज इसलिए जरूरी है ताकर हम अपने मामलात को जो ठीक नहीं है नहें ठीक कर लें खास طور पे हमारी हकूमत जो इतने ही पैशनेट लोग हैं इतना पैशन है उनके अंदर काम करने का इतना जथवा है कि इतना सारा काम पड़ा हुआ है कि कुछ भी नहीं हो पा रहा है मामलात यहां तक आ गए हैं हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है सीनियर तज्याकार वेरी वेल लॉन परिसनालिटी माशाला उनका एक तज्याकार नहीं तब उनका एक नाम अपना मियार था और आज तक उनका नाम जो है वो उनकी पैचान है खावर नाइम हाश्मी साथ हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है असलाम लेकुम सर्ड़ा का शुकर आप सुनाई आप कैसे हैं सर्फ बहुए शुक्रिया आपने वक्त दिया ये बिताईगा ये क्या हला पर वाकिया चल रहे हैं क्या मामलात है आपकी गहरी नजर है इन सब चीजों पर आप कॉलम इस्ट भी हैं कॉलम भी लिखते हैं आपके तद्सिये भी जो है वो क्या कहेंगे मेरे पास तो अलफास खत्ब हो जाते हैं लेकिन इसलिए मैंने आपको बता लिए ये आप एक ऐसा सवाल कर रही है कि अब क्या होगा तो ये पाकिस्तान की सियासी तारीख में एक मुश्किल तरीन मरहला आया है जब लोगों को समझ नहीं आ रही पहले ये होता था कि जब क्राइसिस होता था पुलिटिकल क्राइसिस होता था एकडामिक क्राइसिस होता था तो लोगों की नजरे होती थी कि कोई तब दिली आ भी है और ये कहना कि अगर ये इमरान खान चला जाए तो फला फला रास्ते अपर लिये जाए तो मतबादल रास्तों पर भी कोई नतीजा सामने नहीं आए जा क्यूंकि हम जिस सता पर चले गया है हम डालर की जो कीमत है इस वक्त या शेय खुर्दनोश की जो कीमते बढ़ ग ही है जाए पाकिस्तान का जो सदर है उसका मैं कल परसो बेर पढ़ रहा था कि उसने भी हलाद पे तबस्रा किया है उसका बात शुरू किया उसके अगले दिन शुरू किया पहले तो सदर ने बताया अल्वी साब ने कि इस साल मज़ीद 22 लाख लोग जो है पर रुज़गा हो रहे हैं ये सदर कह रहा है आपका और आपका सदर कह रहा है कि ये जो बुरान के जुमेदार है जैसे चीनी का बुरान है या अटे का बुरान है इनको फारग किया जाएं ये नहीं कहा कि इनको सजा दीजे इनको फारग किया जाएं इट मींज के आपका सदर पाकिस्तान ज जो आपके दाए बाए खड़े हैं तो इमरान खान साब जो है वो खुद भी समझ रहे हैं उन्हें खुद भी समझ आ रही है कि किस पे जिम्मेदारी हुआई हो रही है चीजों का अतराफ ने करते रहा है एक्षिन नहीं ले रहा है अगर जांगीर तरीन पर इल्जाम है तो उसका जवाब दिया जाना चाहिए अब जांगीर तरीन सब जो है चुकर वो अदालत से नाहिल हो चुके हैं इसके बावजूद वो आपकी कैबरेट मीटिंग में बैठते हैं यह आखरी कैबरेट मीटिंग जो ही है जो मैंगाई के इशू पे हुई उसमें भी जांगीर त ठीक नहीं करना चाहते हैं सहीं सहीं अब जो जांगीर तरीन काई जी करासित मैंने पादा नहीं किया तो बैए वजीर आजम साब को एक रिपोर्ट मिली है को मौझूदा जो महंगाई है उसके जुमेदार कौन है इसका तैयुम करने के लिए एक रिपोर्ट तियार कि जो मौझूदा कैसादी बौरान है तो उसके जुमेदारों को जो सामने लाएगा है रिपोर्ट में उनको एवजाद में पेश करें और कौमी असम्मली में असाने में इस बहुत होनी चाहिए सही, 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 तो यह भी जो सकता है कि उनके पास ये सारी रिपोर्ट तो आगी है, ये सारे मौमलात आगे हैं, वो फिर भी किसी सबूत की तलाश में हो, अब वो होता है ना कि अपने करीब का कोई बंदा जब इतना जबर दस किसम का डॉच कराता है तो फिर वहां पर स्टै जो है गरों में दफना रहे हैं, ये हालत आ चुकी है पाकिस्तान की, ये लहोर का नौई लाका है मौर खंडा, तो यहां पर मासूम बच्ची जो है, वो बिमार होती है, तो बाप जो है उसका इलाज किराने के काबल नहीं है, अपनी सकत के मताबक को कर रहा है नहीं हो रही ठीक हो रही है, बच्ची मर जाती है, जब बच्ची मर जाती है तो वो बाप जो है वो इस बच्ची को अपने गर के अंगन में सेहन में गड़ा खोदता है, उसमें दफना देता है, अब लोगों को शाक पढ़ागे इसने अपनी बेटी को कतल किया, तो उस खुताई की होता है, तो बको अइतराफ करो कि तुमने अपनी बच्ची को कतल किया, तो बहुत ज्यादा जब जब सारे अथकंडे अपने पॉली सरुवाती भी इख्यार करके देख चुकी, तो पता आखर में ये चला, उसके पास कफर के लिए और कबरस्तान में कबर के पैसे देने के लिए कुछ नहीं था, तोबा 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 स्तगफर ल्ला, ला माप कर दे, ये क्या हमारे महाशरे में तोबा तोबा तोबा, अभी और मैं मिसाल के तोर पे आपको बताता हूँ, एक तो ये वजीर आजम साब जो है, वो देखें कि आवाम के पास वक्त नहीं है, खुद कर खुदा के लिए वाम के क्या मौमलात हैं, कि कोई किसी के आगे हाथ प्लाने के लिए भी, अगर सर ऐसे भी मैंने लोग देखें, मैं सड़क से गुजरती हूँ, यकीन जानी है, कि ऐसे ऐसे लोग सड़कों पर आकर बैट गए हैं, जो मांगने वाले नहीं हैं, जो शकल कहीं छोड़ाते थे, या भीक मंगो आगे, और फिर वो शाम को ले जाते थे, बाद यहां तो पेशा वर बकारियों का तो तुफान आया होगा नहीं, लेकिन उन पेशा वर बकारियों में ऐसे लोग भी शामला हैं, जिनके हम धिकर कर रहे हैं, जो सफ़ाद पुश्गरा जो किसी को कुछ बता नहीं सकते हैं, यहां रहे हैं, अब ही मैं रिसन्टली लहोर के जो दूरूने शहर है, वहां का विजट करने का मुझे मौका मिला है, शाम का वक्त था, तो मोची दरौदे के अंदर में दाखल हो गया है, वहां से, मैं एक दुकान की तलाश करता करता कोई मेरा खैल है, मैंने कोई डेड़ दो गैंटे उन गलीों में गुजारे, मैंने वहां पर भी एक नया मन्सर देखा, कि उन्हीं महलों की खवातीन जो है, वो साथक पर खड़ी लिया, खमोशी से कोई उनकी मदब करके जाए, होई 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 होई, होई होई, होई हो कोई को बता भी ने रिव क्यों गड़ी है, कि किसी को अगर ऐसास हो जाए, कि ये किसी हल्प के लिए गड़ी है, तो कि उसकी करजे, उसने हाथ ऐसे भी ने किया हुआ, वो आपी तरफ देख भी नेरी, वो मू नीचे किया हुआ है, जुकाया हुआ हुआ है, आंखे बद उसकी और बेचारी जो है, कि आप बिलकुल सही कह रहे हैं, मैं इस चीज की मैं खुद मैंने इन सब चीजों को देखा है, मैं जिन रास्तों से गुजरती हूँ, वो काफी मतलब वहां पे सही अच्छे लोग रहते हैं, वो कोई अनौर्दर अरिया नहीं, कोई जो है वो अ जनलिस्ट मेरे पास आया, लब फ्री लांसर, जो पहले कभी एक बीवी सी का एक रिपोंडर उतादा उसकी मदद किया करता था, फ्री लांसिंग किया करता था, तो वो आया तो उसके साथ उसका बीस बईस साल का बेटा था, और एक बच्ची थी मासूम सी उसके साथ, जो अभी इठारा साल की नहीं थी, वो छोटी उमर की बच्ची उमर की थी, चोटी उमर की थी, तो मेरे पास आये और मैंने पूछा, बताईए, तो कहने लगा कि मैं कराय के मकार में रहता हूँ, बेरुजगार हूँ, और पिछले चार में इन्हों से कराय नहीं दिया, और माल और यह जो मेरा बेटा है, इसको मैंने ग्रैजवेशन कराय हूई है, इसके पास भी नौकरी नहीं है, तो अब मैंने पूछा किया यार ऐसे मैं सोचके, तो मैंने कहा यार भी क्या किया जाए, तो कहने लगा, यह हमारी बेटी है, तो यह नौवी क्लास में पढ़ती थी, तो इसकी फीस देना भी मुश्किल हो गया था है, तो इसको हमने स्कूल से उठा लिया है, और अब हम कोशिश का रहा है कि शायद इसको नौकरी मिल जाए, क्या दोर आगे, और वो अड़े लिखे बच्चों को भी वो काम करना पड़ रहा है, जो कभी सोच भी नहीं सकते फिर उसके बाद क्या होता है? कि चंद दिनों के बाद मरे इल्म में हाता है कि उस बच्ची को नौकरी मिल दी है, लेकिन तेरहाजार रुपा मिलना की, वह जां अपना जागी, प्तानी अपने घर का कराव इदे सकेंगे या नहीं दे सकेंगे सर ये हलात हो गया है ये मुझे बताएं कि एक खातून है जो सड़क पे बैठे हुए उसको पूरा साल हो गया है सारा मीडिया वहाँ पे गया है बटा चौक पे वो बैठी है टूटी वी गाड़ी के अंदर 9M में उस खातून ने किये हुए है इतनी पड़ी लिखी वो औरत है कि वो सब वहाँ पे गये हैं सब कुछ हुआ है मैंने इनके जो जितने भी आला हुकाम है वहाँ तक भी ये बात पहुँचाई है मैंने पीटी आई वालों की रिक्वेस्टे की हैं इनको कॉले की हैं इनको मैसेजिस की हैं कि अल्ला का वास्त आपको कि अगर आप अगर आप अल्ला रसूल को मानने वाले लोग हैं तो अगर आप अगर आप अगर आप अगर यहां पर देख रहे हैं कि सब्सक्षार की हािए आप भी लहौर के मामलाध बता रहे हैं में भी लहौर की ही बात कर रही हैं लहौर की सड़कों पर जो है वाफ सफेद पोर आप निकल आए थके हैं मानगने पर मजबूर हो गए चाहिए चेयर मैन लगे हुए एक तरफ तो महँगाई है तो हमें कोई दूसरा चौबा दिखाया जहाँ बेतरी है यह कहीं भी नहीं रिश्वत और बदमाशी जोरावरी यह भी आगे बड़े हैं हाँ हर ची मिसाल के तौर पर मेरे पस एक दोस्ता हैं जब उन्हें पता चला कि इमरा पुरा में रहने वाले हैं तो यहाँ पर आगर उन्होंने होसिंग सोसाइटी का आगास किया अच्छा अब वहां का शेहुपुरे का एक सहाफी जिसने एक बाकाइदा गैंग बना रखाया है अच्छा बाकाइदा एक मफिया गैंग की तरह साफी जो है वहां पर एक्ट कर रहा है और वहां पका भी जा चुका है कई दफ़ा वह जेल भी जा चुका है और वह उससे बन्दे से जो पाकिस्तान में आके सरमाय करी कर रहा है अबरार खान की वज़ा से वह सहाफी उससे पैंतिस क्रोड रुपया बता वांग रहा है अच्छा तो इस वाक्छा का जब अकड़ा हुआ है कि मैं तुमें किस चीज के पैंतिस करोड रुपय दूँ तो उस बन्दे ने उसके उस जगह पर जा वो कालूनी बिरा रहा है अच्छा वह पर बकादा है बहुत बड़ा है को सुना वहां को अफगानी लोग रहते हैं पठान किसम के लोग गर मुलकी उन उसकी तस्वीर मेरे पास पड़ी हुई है और एक आदमी खूं से लटपत है तो अब वो पर्चा दर्ज किराता है पर्चा दर्ज हो जाता है पर्चा दर्ज करने के बाद पर्चा खारज हो जाता है नहीं खारज हो पर्चा पर अक्शन नहीं हो रहा है वो बंदा अच्छ यह काम करा रहा है यह तो यह कुछ के एक साहफी है तो वो उसने पांगे किस किस से वहाँ पर आर पी होंगे फोन करा होंगे कि इस बंदे का नाम निकाले। पर कर्का का रूमारे तो इस पर इंप्लिमेंटेशन होनी चाही है तो इस तरह के मामला को पाकिसान में लोग और अगर ये हालात रहे तो अब आपके पास आपके पास कफन के पैसे नहीं है और उसने अपनी बेटी को इसलिए अपने घर के जहने ही दफना दिया कि मुझे किसी के आगे जा है वो इसके कफन के लिए हादना पहलाने पड़े अस्तखफार करने का वक्त है अल्ला हमें मौफ कर दे हम कौन से जा है वो जगा पर रह रहे हैं और हम किस तरह यह सब कुछ देखे और बता कर उसके बाद आप शायद सही तरीके से सांस भी नहीं ले सकते अगर आप वे इंसानिया थोड़ी सी भी बाकी है मुझे ब्रेक लेनी है यहाँ पर ब्रेक के फौरी बाद बापस आते हैं बात को यहीं से कॉंटिन्यू करेंगे मैं हूँ अनिता सहर और मैं रखूंगी आपको बाखबर और बताऊंगी इंसानियों क्या होते हैं और कहां इनका इस्तेहसाल हो रहा है क्योंके खबर सबसे पहले मैं हूँ अली तारी खेल के मिदानों में क्या हो रहा है मैं रखूंगा बाखबर सबसे पहले वेल्कम बैक नासरेइन हम वापस आचुके हैं आप देख रहे हैं टोडे बार्निंग विछ जॉक्टर नभी खाली खान आज हम बात कर रहे हैं कि अब आगे हमारा क्या लाए عमल है हमारी ह mask हमत का अगर चीजें सस्ती होगी चाहए और चीज़ें भाइब होगी है तो पाकिस्तान में बाइस क्रोड लोग रहते हैं तो यह आप मुझे बताए कि यह जो यूटिलिटी स्टोर्स है यह 50,000 और बनेंगे किसे बनेंगे पहलों को तो आप मेंटेन कर ले ना जो बने हुए है और वो जो बने हुए है तो कल भी करदार सहब है खातून जी तो उसके साथ मैं आ चुकी है मेरे शो में भी आ चुकी है मैं से मेरी बात हो चुकी है वह मैंने उन्हें कहा देखो एतराफ करो जूड ना बो सही, ईतराफ करें, कम उजए कम ईतराफ है अच्छा करें अच्छा करें कि चीज़े गाराब हैं, आप हुआ ठीक नहीं ही कर सकी सही ये चीज़ेंें जो मजुदा एम्हाई है या दूसरे इस्जों है ये कोई जन्म नहीं लिया, हम ये नहीं कहते हैं इमरान खान के आने से ये चीज़े ने जनम लिया है ये चीज़े पहले भी होती रही है महंगाई हर दोर में हुई है आई एम एफ से हर दोर में करदे लिये गए है लेकिन आपने कुछ एक्स्ट्रा अर्नरी मेर जो है वो उठाए जिसकी वज़ा से आपके यह आलात वे आप के पास तीम नहीं थी सेः कह रहे हुए हूँ आपके पास तिम नहीं ठी है हमारे पास दुन्य की पता नहीं किस जों में थे किन लोगों को बेस्ट समझ़ रहे थे कि जव आपके त वजीरे खजाना जो था उसको तेर मीने के बाद तब्दिल कर दिया था तो इसका मतलब है कि अगर आपके पास वजारत खजाना के लिए भी बन्दा नहीं था अब जो दूसरा अब उसको भी आप फारग करना चाह रहे हैं सही अब बात ये है कि प्रॉब्लम ये है कि पाकिस कबीने का इजलास होना है और ये बताना है कि मैं रुजाना वजीरों की कलास लेता हूँ तो ये इसी तरह है ज्कि शाहाई शरीफ ने आपने दोर में कहा था कि यू मैं रुजाना जो हम्गार्यक्रास कि कल्स लिया करूँ मौ виру lucrisis को सुबह च्छे बजे कभी शाला वार भी बुला लेता था, कभी बुला लेता था था, कभी बुला लेता था, ये उस टाइप कैस अक्ट है कि 만 na का इजलास हो रहा है, किस कभी बि Almighty के निया दिलास बो को रहा है, कि इस इजलास से लोगों को रैजिस का इना हो रहा है, या नौाई शरीफ की हकूमत हो या जर्दानी का जुमाना आया हो या यूस्व रजागिरानी हो या कोई भी लोग जो माजी में रहे हैं पिछले 25 साल में जिन पर इल्जामात हैं कि जी इनोंने करप्शन की और इनोंने बदनुवानी की और इनोंने मुलक को लूटा और उनोंने कुछ करने नहीं दिया गया तो ये बदकिस्मती से वोट तो लेके आते हैं अवाम से जब कुरसी पर बैर जाते है तो उस वक्त तो ये जवाब भी हो जाते हैं इस्टैबलिश्मेंट को सासले ये कर नहीं सकते हैं हाथ इनके बंदे होते हैं वजीर अज़र विमरान खान के साथ भी यही आल है सर अगर पहली दिन आवाम को इतवाद में लिया होता या अवाम से ये कहा होता कि मुझे कुछ वक्त लगेगा इन सब चीजों को ठीक करने में तो शायद अवाम की तवकात इतनी ज्यादा हाइप पर ना जाती है जो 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 आवारे अवारे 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 ताक्तवारा अदारे है इनको सहासत में इन्वाल नहीं होना चाहिए ये कुली तोर पर अब देखिए ना इमरान खान हकूमत की जो नाकामी है उसकी हूँधारी एक मुत्रम अदारे पर भी जाएती है लोग क्या रहये जी मूला है लेके आए है ठीक ना अब ये सुछा जारहा है कि खिचडी का लफ़जाप पे इस्तुमार का रही थी कि खिचडी पकरी है मैरे मुँ में में मुँने पानी आरहा था मैंने किच्डी पकना तो अच्छी बात है यार किच्डी खा तो लेंगे तो जब अच्छी दी पकरी को हांडी में माने बच्छों को बहलावे के लिए प्थर डाले हुए है और डोई फेर रही है और देख रही हुँ मैं किच्डी नहीं बगरी गरगर में पत्थर आंडियों में पड़े हुए है ये इस वक्त जो आलात पड़ी मुश्कल आलात है अब एक और बात हम करते चलते जाएं कि जी मिरान खान की तब्दीली के बारे में बहुत सारे लोग जो आब आते कर रहे हैं बहुत सारे लोग दानिश्वार अपने आपको समझते हैं या लोग उनको दानिश्वार समझते हैं तो उन लोग उने डेटे भी दी हुए है कि लो जी अगलतीर में इने में इमरान खानी होगा फलानी होगा ऐसे हैं बिल्कुल ऐसे हैं मैंने तो वही इसलिए मैं आप से पूच्रू नहीं हमारे कर दोसर कालम लिखा कि भी उसे डेट की देदी है यह बहुत मैंने और रियुद बिल्टिया उनकार फूर्मेशन आती है यह मैंने आपको बताये ला की यह ड़ा देने वाले जो जलिस्ट है गुभरिया उती है विसे दुर्यों पारे हुई है किसी ने पारी है किसी जो जनलिजम है वो फरोग पाचुकी है, इस्टेबलिश हो चुकी है, तो अब ये बी चौधरी निसार हुसान गया है लंदन, तो कल उसको पूछा गया वहाप है लंदन जब पहुंचे, चौधरी निसार हुसान साथ, जी आप कब वजारते उसमा काल फुटा रहे हैं, ये तो उसने कहा है कि आप मैं नवाज शरीफ से मिलने या उसकी तेमार तरी करने नहीं है, मैं अपना इलाज किराने आए हूँ, और उनका अपना इलाज किया है, तो उन्होंने शर्वाज शरीफ से मुजारत करने हैं, उन्हें बेजा गया होगा, मुझे जो सिनारियो नजर जा रहा है, वो यह है, कि आप सोचा जा रहा है, को पीपल पार्टिज को माइने सा रुखा जाए, और मर्यम नौाज फैक्टर को माइने सा रुखा जाए, और शवाज शरीफ एक्टर जो है, नून लीग में, उस को इन गौर्मेंट इनका लिए जाए, उसी दरा शरीक एक का लिए जा अच्छा ठीक है ठीक है तो इस से भी ये जो एक तजरुबा होगा सही और जिस सता पर इम्रान खान और शाहबाद शरीफ नून लीग और पीटी एए एक दूसरे के खलाफ सब्सक्रा रहा है और आप वो नाइट चेंज ले हैं और उनको कथब ढ़ने की कोशिश किने अब प्रेड़ की औरहुए चाह議ा होगा शर्मनेदा और जाड़ता हूँ इस स्वाल पर चुब को अमने डेमोक्रेसी के लिए बहुत करभानिय जियुए हैं मैंने डेमोक्रेसी पाकिस्तान फेयर प्रिजूम औफ़ प्रेस के लिए मैं वीज़ प्रिजन ने रहा हू और मैं पुलिटिकल वरकर नहीं था आइवाज जुनलिस्ट आईव जॉनलिस्ट और हमारी जो तन्दीम में पाकिस्तान फेडरल यूनियन अफ जिनलिस्ट ये और एक अपनी का मारी तन्दीम होती थी आल पाकिस्तान तन्यूज पेपरज इंपलाइज confederation तो इसके तहत हमने freedom of press की जो तारीक चलाई थी उसमें सैक्ड़ो लोग जो है वो जलील हुए उसमें कुर्बानिया दी उन्होंने तो मैं समझता हूँ कि इतनी जमुरियत के लिए कुर्बानिया देने वाले अब मैं आपको जमुरियत के लिए कुर्बानिया देने वाले एक बन्दगी बात बताता हूँ कि जाहद खान नाम का एक साफी है जो बावलपूर का रहने वाले है तो हमने जो freedom of press के लिए ताफुज रोजगार के लिए शेहरी आजादियों के लिए जुबान बंदियों के खलाफ censorship के खलाफ हमने जो तारीक चलाई जो लावलप के दोर में जे उसमें जाहद खान नाम का एक सिपाही बिजाज जिसका तालूग जो है बावलबूर से है ठीक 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 अब वो एक हीरो है हमारा उसको उसने लहर में भी गिरफतारिया दी उसने कराची में भी गिरफतारिया दी कराची में गिरफतारी के बाद उसको एजिंसी उड़ा के ले गी उसको सोपत खाने में रखा गया उसको इतना तिशद्द किया गया कि देनी तो उसका बिगड़ गया तो अब उसकी आलग यह है कि उसको कुछ साल पहले शूगर शुरू होगी डाफरो ने उसकी टांगे काड़ दी जब उसकी टांगे काड़ जाती है तो उसकी बीवी सद्द सद्बे से मर जाती है अब उसका बेटा है को क्या अकल आके कहीं से उसने नौकरी दिलवाई बाद में पता जाला नौकरी आरदी है छे मिन बाद भी उसकी शुटी होगी बेटे की उसने शादी का अरदी बेटा भी शादी शुटा बच्छों वाला है और बाप बिमार पड़ा होगा अब नाम मैंने ले लिए अजाद खानूं का नाम है पतनी लेना चाहिए था या नहीं लेना चाहिए था लिए मैं बताता हूँ आपको पिछले अफ़ते देस दिन पहले रात को दो बजे मुझे फोन आता है तो मैंने उसका नंबर सेफ किया हुआ था तो मैंने का रात को दो बजे अजाद खान का फोना पदनी किया बात है। मैंने अहलों का हाथ तो एक खातून की आवाद आई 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 कि मैं अजाद खान की बेटी बोल रही हूं। अबाद यहालत बहुत खराब हो गई है। हमें समझी नहीं आ रहा हम क्या करें। तो हमारे तो आत्पाओं फूल गए हैं। कुछ हमारे पास नहीं है कि आप तो मैं सोचा वेने कि मैं क्या कर सकता हूं। तो मैंने का बेटाई इनको द्वाईयां वगारा कोई देनी थी। तो केरी अंकल पिछले तीन-चार अफ़तों से द्वाईयां खत्म हो चुकी हैं और द्वाईयों के पैसे नहीं हैं। और ये बी-पी शूगर और ब्रेड पेशर और फलाव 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 चीज़ों के जो मरीज हैं। पाकिस्तान में जमूरियत के लिए कुर्बानिया देने वाले जमूरियत को बकाद देने के लिए जिन लोग ने वो लोग जो हमारे हीरो होने चाहिए थे जो लोग आज सामने होने चाहिए थे उनके ये हालात हैं। लेकिन कुर्बानिया देने वोले लोग जो होते हैं, मैं आज इस नतीजे पर पहुंचा हूँ, कि कुर्बानिया देने वोले जमूरियत के लिए, इस मौलक के लिए, इस मौलक के अवाम के लिए, जिन लोगों ने कुर्बानिया दी, उनका ये फैसला गलत था, कि उन्हें सि आज मैं सोचता हूँ कि अधर वो लोग स्यासत में होते होते तो शायद मौमलात कुछ मुख्लिफ होते हैं कुर्बानिया हम जैसे लोग देते रहे और उस का जो सिला है जमौरियत की शकल में वो डक्टेटरों के पाले हुए नौाज शरीफ जो उठाते रहे तो मुलक के हालाद जो है ऐसे लोगों ने मुलक में 4-2 सियासत की बने रहे हैं जिस घर की ना बात की जाए बस हो ही ठीक है के हर घर से जो है वो ऐसी तकलीफ ऐसी परेशानी ऐसी मजबूरी निकल रही है अब तो तकलीफ परेशानी तो वो खत्म होगी ना अब तो मजबूरीया ही मजबूरीया जो है वो रह गी है लोगों के घरों में बिमारीया है और ये सब चीजे किस तरह ठीक होंगी और वजीराजम जनाब इमरान खान साब इन सब चीजों को जल्दी से चड़ी घुमा के कैसे ठीक करेंगे मुझे नहीं पता ये आए दिन असंबली के जलास होते हैं बिल पास होने की बाते होती हैं चीजे होती हैं जो है वो कौपिया फार दी जाती हैं अपोजिशन जो है वो हकूमत को कबूल नहीं कर रही है हकूमत अपोजिशन के मामलात के साथ गिरे बान तक बात आ जाती है ऐसी लेंड़िज जो अब है किस तरहाएं बच्चे टीवी पर वोई सब चीज़े एक रहे होते हैं। वो भी फिर जाहरी बात यही चीज़े सीख ले होते हैं। कि आरे बड़े यह कर रहे हैं तो यह शायद कोई अच्छा काम होगा। तो सरी किस तरफ हालाथ और वाकिया वार आशिराह कर थो ही, छो हिरा या कुम से कम जो है वह हखुमत को अपने आशिक हाँ इक मामिलाथ और जो is उनकि ल लंविज या उनकिका लाइफ़ स्टाइल या कोई तौई में कुछ थोड़ा बॉत ये तू काम सिनकी तो पर तो काम जमूरियत ही है जमूरियत को मजबूत करना पड़ेगा इस जमूरियत को मजबूत करने के लिए पाकिस्तान में इस वक्त जो नई नसल है और नई नसल जो हमें नजर आती है और मिडल क्लास में उसका बहुत ज्यादा का है और वो नसल जो है उसको इस मुलक की बागदोर समालने के लिए कुछ ना कुछ करना चाहिए जाहिए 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 जा यूथ मजूदा जो है बाहर नहीं बाहर नहीं बाहर मैंने कहता है आकर जिलाओ किराओ करें यह सजाज करें यह काम करें यह काम करें मुशावरते करें मेटिंगें दोस्तों की बलाएं अपने हलके में अपने अलाके में जो है वो देखें किस-किस की क्या प्रॉबलम है खु सब्सक्राइब कर सकता है इस वक्त मुलक को बचाने के लिए वो पाकिस्तान की मौजूदा नसल है बड़ी अच्छी बात है कि पाकिस्तान की माय जो है वो इतने दगर्गू कौन हालात के बावजूद अपने बच्छों को किसी ना किसी तरूब बहुत बढ़ा रही है और बेतरों बहुत बढ़ाइर की के नहीं है, माय के रुटी की तरफ द्यान नहीं है यpriLAN जो गरों में काम करने वी खवातीन है, वो भी अपने बच्छों के प्राइवर शकूल मे पढ़ाने कोशी करते है, बहुत अची बात है, मेरे गर में जो खातून काम करती है, वो चार गरों और में भी काम करती है, पाँच गरों में तीन तीन चार्चर गेटी है, इसलिए देती है, इसलिए देती है, कि वो अपने बच्चों की पढ़ाई ही जो है, बेतर करना चाहर कि अपनी बड़ी बात है तर आपने बहुत अच्छा मेसेज दिया है बहुत शुक्रिया आपका क्योंकि अगले सेग्मेंट का वो वक्त हो गया है इस वजह से हम इस बात को यही पर जो है वो करेंगे एंड करेंगे लेकिन बात यह इतना बड़ा टॉपिक है कि इसको हम कहीं के लिए आज बहुत खुबसूरत बात कही है कि अगर पाकिस्तान को बचाना है तो यंग्स्टर्स को मैदान में आना होगा अपनी गली महले इलाके सुसाइटी के जो पड़े लिखे बच्चे हैं उनको चाहिए कि अपने दूसरे बच्चों को दूसरे अपनी तरह के पड करने के लिए हर इलाके हर जगा पर जो है वो ये चोटे पेमाने से जो है वो काम शुरू करें आगे आएं पाकिस्तान के लिए कुछ करें आपको कोई कुछ नहीं जो है वो देगा इस वक्त खुद से जो है वो पाकिस्तान के लिए आगे बढ़ना होगा और खुद से आपको जितना सकून मिलेगा जिन्दगी में इतना सकून आपको कभी नसीब नहीं हुआ होगा अभी हमने वैलेंटाइन डे के हवाले से भी बात करनी है लेकिन अभी हमें यहाँ पर ब्रेक लेनी है ब्रेक के फारी बार जब वापस आते हैं तो अब हम आपको वैलेंटाइन डे के हवाले से बता दे क्योंकि आज 14 फरवरी है और 14 फरवरी जाहरे मुहबत करने वाले अपने दिन को मनसूब कर लेते हैं कि हम प्यार मुहबत करने वाले लोग है इसलिए 14 फरवरी का दिन मनसूब हो गया तो ऐसी कोई बात नहीं है कि सि हमारा इसलाम इस हवाले से क्या कहता है हमारी बात इस हवाले से क्या कहती है और हमें कैसा होना चाहिए इस हवाले से भी बात करेंगे तो अभी एक चुटी सी ब्रेक अजादिय साफ़त मगर्भी सिम्मदारी के साथ टीवी चुटेइ खबर सबसे पहले मैं हूँ श्वेप हाश्मी मैं रखूंगा बाखबर पंजाब के एवानों में होने वाली हर एक कानू साथी से टीवी चुटेइ खबर सबसे कर दे वेलकम बैक नाजरीन आप देख रहे हैं तोडेय मॉर्निंग विध डॉक्टर नभी हाली खान और जैसे कि मैंने आपको ब्रेक जाने से पहले बताया था कि हम वैलन्टाइन दे के हावाले से भी बात करेंगे क्योंकि आज 14 फरवरी है वैलन्टाइन डे लोग मनाते हैं वैलन्टाइन के दिन से यानि के वैलन्टाइन एक पादरी था और उसके नाम से ये दिन मकरर कर दिया गया کہا یہ جاتا ہے کہ وہ لوگوں کی شادیاں کرواتا تھا اور وہاں بے راروی بہت بڑھ چکی تھی جس کی وجہ سے وہ یہ چاہتا تھا کہ وہاں شادیاں ہیں اور لوگ جو ہے وہ ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے وہ نکاح کی رسم کو جو ہے وہ اس نے عام کیا تھا اب اس میں کس حد تک سچائی ہے کس حد تک نہیں ہمارے اسلام میں کئی کسی معاملے میں اس چیز کو جو ہے وہ ڈیکلیئر نہیں کیا گیا یا کلیئر نہیں کیا گیا کہ اسلام میں بالنٹائن ڈے منانا अगर हम चले हैं हम इसलामी जमूरिया पाकिस्तान में हैं और हमारे इसलामी जमूरिया पाकिस्तान में क्या कोई हमें इस दीस की जाज़त देता है कि हम किसी पादरी के नाम पर वैलेंटाइन डे को जो है वो मनाएं और क्या हम जो है वो इससे मना कर जो है वो ये थाबित कर कि इसलामिक नुक्ता नजर से बहुत ज्यादा जो है वो हमें बात करनी है आगे इसलिए हमने हमारे साथ जो है इसलामिक स्कॉलर मौजूद हैं जो हमें इस चीज पर गाइड भी करेंगे बताएंगे भी और खास तर पर मैं चाती हूं कि हमारे यंग्स्टर्स जरूर सुनें जो वैलन्टाइन डे को बड़े पुर्तपाक इस्तवगाल करते हैं और बड़े मज़े से बनाते हैं वैलन्टाइन के कार्ट जा रहे होते हैं फूल जा रहे होते हैं फूलों के गुल्दस्ते जा रहे होते हैं ठीक है यहां तक तो बात ठीक है लेकिन यह जो लोग अपने शफीक साब मौजूद है उन से के अब हाफ़ सब हमें बताएंगे बिंगा इस्लामिक स्कॉलर के इसलाम क्या कहता है वैलन्टाइन डे के हवाले से असलाम अलेकूम अब हमालेकूम स्लाम रह्मतुलाएंगे बहुत शुक्रीया आपके बाक देने का और हमें आप बताएएगा के वैलन्टाइन डे क्या है यह क्या ही फरसूदा सी रसम है कि जिसे हर कोई मनाने पर जो है वो तुला हुआ है आपका शुक्रीया देखिए जहां तक वैलन्टाइन डे की ताहित का तालुक है इसके बैग ग्राउन का तालुक है इस वक्तों मशूर हो चुका मैं इस हवाले से यह बात अर्श करना चाहता हूँ कि आजकल इसे यौम महबत और यौम इश्ग का नाम दे दिया गया है और हिश्ग एक बड़ी कुवत है इस कुवत को अगर किसी आला मकसद के लिए इस्ते हमाल किया जाए तो यह इसी कुवत को किसी सिफली मकासिद के लिए इस्ते हमाल किया जाए तो यह इस बात को समझने की जरूरत है कि हम अपने जजबात को किन मकासिद के लिए इस्तैमाल कर रहे हैं इस दिन महबब जो होती है वो तो पूरा साल रहती है और पूरी जिद्दगी होती है हर वक्त होती है उसके लिए हर वक्त होती है वो तो इन्सान के ख्यालात पर च्छा जाती है लेकिन इसी एक दिन को मखसूस कर लेना कि यह यौमे महबच है यौमे महबच नहीं है बलके यह महबच नहीं बुखारे महबच है तो वो चड़ता है और रात को उतर जाता है और पिर इस दिन में महबच कहां देखी हमारी जो वनियादी तालीमात है उन्ने तो हया है पाकीज़गी है और इनसान की पाकतामनी है ये बलके लेकिन इस दिन हमारी इनसानी और इसलामी सारी कदरें वो पामाल कर दी जाती है इस महबच के नाम पर ये दर असल इनसान की हवस है इनसान की हिर्स है और जो इन्सान इस इश्ग और महबत के नाम से वो पूरी कर रहा है वो इक्बाल का मुझे ख्याल आया कि उन्होंने इश्ग को एक बहुत बड़ी कुवत खरार दिया इस जगा वो फर्माते हैं कि बेखतर कूद पड़ा आतिश नम्रूद में इश्ग और अकल है महबे तमाशाए लबेबाम अभी तो इश्ग तो बड़ी कुवत है और फिर अगर हम इश्ग और महबत में देखना ही चाहते हैं तो यही आयाम हैं जिनने हदरत अबुबकर सिद्दीक रजी लाह उन्हों का इंतिकाल हुआ तो यह आयाम सिद्दीकी भी हैं इकबाल ने हदरत अबुबकर को इश्ग और महबत के लिए एक सिंबल खरादी एक जगा वो फरमाते हैं कि गुफ तमश ऐ खासाए खासाने इश्ग इश्ग तू सर मतलए दीवाने इश्ग मैंने खाब में उनसे अर्द की कि ए खासल खास आश्ग कि आपका इश्ग दीवाने इश्ग का पहला शेर और मतला है और अर्दू में जहां उन्होंने उनका एक वाक्या नजम किया तो वहां वो फरमाते हैं कि बोले हुजूर चाहिए फिक्र यहाल भी तो कहने लगा वो इश्ग को महबत का राज़ाद परवाने को चराज है बुलबुल को फूल बस सिद्धिक के लिए है खुदा का रसूल बस यानि अगर इश्ग और महबत की बात करनी है और सीखना चाहते हैं कि सफरे महबत कैसे ते हो किस तरह से उन्होंने हुदूर अपनी जान अपना मार और अपना सब कुछ कुछ कुर्बान की बिल्कुल अज जो इश्ग हो रहा है इसमें तो मफादात है और एक दूसरे से मुफादात तो है ही है लेकिन एक दूसरे से अपना मुफाद निकालने के बाद जो बाद में उस शक्स को तकलीफ पहुंचाने का एक अजियत नाक अमल स्टार्ट हो जाता है जिससे लोग खुदकुशियां कर रहे हैं हमारे यंग्स्टर्स हमारे जवान जितने नौजवान लोग हैं वो एक दूसरे के इश्क में गिरफतार होके किसी ने किसी को इंकार कर दिया और वैलन्टाइन डे पे किसी ने मिलने से इंकार कर दिया तो कितने मौमलात ऐसे सामने आ रहे हैं इस हवाले से भी प्लीज जरूर हमें बताईए जी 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 बिलकुल ये यानि ये दिन इस्ज़ते पामाल करने का बन गया जी एसे वाकियात संगीन वाकियात रूनुमा हो रहे हैं कि माँबाप अपना मूँ चुपाते हैं अपनी रुसवाई और बदनामी के डर से तो हमारे इन नौजवान बच्चों और बच्चियों को अपनी इज़त का ख्यार लगना चाहिए इसलामी तहजीब जो हमें हमारे यानि आप ये देखिए कि जब हम अपनी तहजीब से डेवियेट करते हैं इसका नतीज़ा क्या निकला है? खतरनाख बीमारीओं की सुर्थ ने सही कह रहे हैं अगर हम इन जहनी और जिसमानी बीमारीओं से बचना चाहते हैं तो हमें चाहिए कि इसलाम के दामने हयामें और दामने रिख्मत और रिख्वत के अंदर हम पनाएए पेशक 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 सही बादा बिल्कुल जी तरह आप जी ये देखिए कि ये ये इस यूम महबत के अन्वान से अगर करना ही कोई शक्त चाहता है तो उसे चाहिए कि वो शादी के रहां पे चले क्या बाद शादी करो इसलाम ने सबसे बिफ्रीन तरीका ये बताया लेकिन ये क्या चीज़ है कि हम निकाह से बचते हैं और फासिकाना तहदीर को और फासिकाना अंदाज को हम इस्टियार करते हैं तो यही चीज़ हमारे लिए हमारे मुल्क के लिए एक नासूर बनती जा र कि हम आगर यहां पर फूल और घ जई आए यहां पर जो अप पूल और गिफट और चॉकलर से जा लिए हम चे बाता है कि क्या यह जुतनी है किस फयानी है माभबत की बाखें ऌर पयाम महब्बबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबब आता है कि जो दूसरों की रिज़त पामाल करें अल्ला काला उसके घर से फिर उसका बदला दिल्वाया चाहिए अच्छा ये बच्चे ये लड़के लड़कियां जो हैं ये फरस्ट्रेट हैं ये मेंटली डिपरेस हैं जाइटी पेशेंट्स हैं ये मेरे पास कुद में क्लेन साइकॉलिजिस्ट हूँ आप ये महबत से हारे हुए इतने बच्चे इतने लड़के लड़कियां मेरे पास आते हैं फिर क्या मिलता है उनको आखरकार जो है वो ये सारी चीज़े जो है वो आपको कहार जाके खड़ा कर देती हैं ये बिमारी जहनी बिमारी हैं और जित्म खराब हो रही हैं उनको सिर्फ चंद रुपए चाहिए चाहिए किसी तरह से मिल जाए आपने पिछले साल वो ख़वर एक पड़ी होगी वैलेंटाइन डे पर वो बुके बेश रहे थे जी तो उनकी दुकान से एक लड़का खरीदने के लिए आया और कोई बात हुई तो उसने जिसका नाम बताया कि मैं फुला के लिए ले रहा हूँ वो उसी की बेटी थी तो तब उसकी आँखे खुली ये क्या हो रहा है तो हम जैसे अपने बच्चों के बारे में सिकर मन रहते हैं आज कोई बाप अपनी बेटी का मुबाइल चेक नहीं कर सकता नहीं कर सकता और इसको वो राइट्स में शमार कर लिया गया है बिल्कुल अला कि ये चीज़ मगरिबी तहजीब उसकी एने उने खुबियों भी बहुत हैं लेकिन हमारी बदकिस्मती है कि हम खुबियों को नहीं अपनाते और उनकी बुराईयों को बहुत जल्दी अपनाते हैं तो हमे अच्छी चीज़ लेनी चाहिए चाहे मगरिब में हो या मश्रिक में हो और बुराईयों से बचना चाहिए चाहे वो मगरिबी हो या मश्रिकी बिल्कुल सही वात है और अपने खास और पे हम अगर एक इसलामी मुलक में हैं हम मुसलमान है तो हमारा ये फर्ज बनता है और आप दूसरे की जिन्दगी को असान बनाइए ना के मुश्किलाद में बास को डालें। बहुत शुक्रिया हाफ़साब आपका। इसको अगर हम यहाँ में निकाह के तो बहुत ही अच्छा है। बहुत ही अच्छा है। जनाब ब्रेक और ब्रेक के फौरी बात हम हाजिर होते हैं। आपकी खिदमत पर हमारे साथ तजियाकार मौजूद होंगे। उनसे पताएंगे क्या मौमलात क्या हला चल रहे हैं। पाकिस्तान अब कहां सरवाइव करता नजर आ रहा है। तो अभी एक ब्रेक प्रेक के फौरी बात बलते हैं। तुर्की के सदर रजबत ये बुर्दवान आज पार्लीमेंट के मुश्टर का इजला से खिताब करेंगे। सदर अजब तयब अर्दवान से कबल तुर्की के सदर केनान एर्बर रिंड ने 15 निमंबर 1985 को पाकिसान की पारलिमन्ट के मुश्टरका अजला से खिताब किया था पूरे वाला में मुबायना पुलीस मकाबला चार डाकू मारे गए हलाक होने वाले डाकू, कतल, डखेती, रहजनी की बारदातों में मतलूब थे मुरिद के में नामालूम अफराद में फारिंग करके समाजी रहनुमा को कतल कर दिया सेद तुफैल शाह को जखमी हालत में मियोस्पताल लाहोर मुन्तकिल किया गया मगर बुचांबर ना हो सके, पुलिस ने कतल के मुक्लिप पहलों से तफ्तीश शुरू कर दी और इहतसाब हो तो ऐसा, टीपियो कसूर ने तारीख रकम कर दी कबजा गुरूपों की पुष्टबना ही बारेस से चुथाना थैशेखन को अपने ही थाने की हवालात में बंद कर दिया आप अजाद हैं, आजाद रहें, आप लोग इस फुल्ट पाकिस्तान में अपनी अपने अबादत्गाओं, मंस्यदों या मंदरों में जाने के लिए हमारा असूल, हमारी सहाफत, इंसानियत, इसलामियत, पाकिस्तानियत, टीवी टुडे, खबर सबसे पहले मैं हूँ अनिता सहर और मैं रखूंगी आपको बाखबर, और बताऊंगी इंसानियों को क्या होते हैं, और कहां इनका इस्तेहसाल हो रहा है, क्यूंके खबर सबसे पहले मैं हूँ अली तारी, खेल के मिदानों में क्या हो रहा है, मैं रखूंगा बाखबर सबसे पहले अजादिय साहफत मगर सिम्मदारी के साथ TV Today खबर सबसे पहले खबर की कोई साथ नहीं कब कहा क्या होने वाला है आज कहा क्या हो रहा है कौमी और बैल अलगवामी स्यासत पल पल बदलते हुए हालाद पर तफ्सरा और हर वो खबर जो अभी तक है पसे परदा जानिये फैसल बट से प्रोग्राम ओपन सीक्रिडिंग वेल्केम बैक नाजरीन हम वापस आगे हैं देख रहे हैं आप प्रोग्राम टुड़े मौर्निंग विड दॉक्टर नभी हाली खान और जैसे कि जनाब आपको पता है कि आज 14 फरवरी है और खास तोर पर वैलन्टाइन डे है हम वैलन्टाइन डे को इस महबत के दिन को किसी भी महबत के दिन को कोई एक दिन तो होता नहीं महबत का हर दिन ही महबत का होता है हजरत मुहम्मद मुस्तिफा सलिल्लाहु लाहिवाली वैसलम का भी कहना है कि अपने प्यारों को तोफे देते रहो जिससे वो खुश रहे लेकिन स्पैसिफिक को इसलाम ने एक दिन मुकरर नहीं कर दिया है कि आप जो है वो एक दिन के हवाले से बस वैलन्टाइन डे को मना ले वैलन्टाइन तो एक पादरी था और उसने तो जो है वहां उस वक्त में जो है वो बहुत ज़दा ये मसाइल पैदा हो गए थे तो उसने आपस में शादिया करवानी शुरू कर दी थी कि हम मुसलमान जो है वो इस पर बिलीफ नहीं रखते लेकिन फिर भी बिंगा मुसलिम मिंगा पाकिसानी हम वैलन्टाइन डे को बड़े मज़े से मनाते हैं बड़े शौक से मनाते हैं हमें बड़ी खुशी होती है कि हम एक दूसरे को चले ये एक दिन होता है कि जिस दिन आप जो है वो कोई चॉकलेट फूल तोफे और कोई हार्ट एक दूसरे को जाए गिफ्ट करते हैं और थापित करते हैं कि जी हम आप से मौबत करते हैं अची बात है इस में आप हमारे प्रोग्राम में जो है वो शामिल हो सकते हैं और अपना किसी को भी कोई मैसेज देना चाहते हैं वैलेंटाइन के हवाले से कुछ कहना चाहते हैं आप वैलेंटाइन को अच्छा समझते हैं या बोरा समझते हैं ये दिन होना चाहिए या नहीं होना चाहिए हम इस पर बात करेंगे हम इसको मनाने की बात नहीं करेंगे कि हमें मनाना है इसको हम इसको मना नहीं रहे हैं बलकि हम आपके उपीनियन चाहते हैं कि आप क्या समझते हैं कि क्या वेलेंटाइन डे एक अच्छा दिन है क्या इसको होना चाहिए और क्या इससे आपके जिन्दगी में इससे कोई फर्ख पड़ता है तो आज के महमान हमारी अवाम हैं, हमारे लोग हैं, मेरे वियर्स हैं, जो मुझे देखते हैं, और प्रोग्राम केसा लगता है, आपने जरूर आज वैलेंटाइन डे पर बताना है, तो भी हम जो है वो वैलेंटाइन डे के वाले से बात कर रहे हैं, तो हम जो है वो बीच में अच्छा जी आप संधे कालर भी हैं और हमारी कॉल आगई चाहिए हैं और उसके बाद भात करते हैं असलाम अलेकुम जी वालीकुम असलाम डॉक्टर साहब कैसी है आप आला काशुकर मैं बलकुल ठिक टाक हूँ हूँ हो इसाथ कौन कहां से बात करें जी दक्टर साहब मैं आपका प्रोग्राम जो है वो बड़े शौक से देखता हूँ माशाला आप बहुत अच्छे टॉपिक्स लेके आती है और आप की जो गुफटबू होती है वो बहुत टूदी पॉइंट और लोगों के जो मसाइल है वो आप दियान करती है आपके प्रोग्राम को जो है वो बहुत ज्यादा जो है वो लोग देखें और उसको जो है प्रसंद करें मेरी दूआ है आपके लिए बहुत शुक्री आपका एहमद आप क्या कहना चाहेंगे हम पाकिस्तानी अवाम बीगा मुस्लिम वैलेंटाइन डे क्यों मनाते है अच्छ जब एक अच्छी चीज है अच्छा दिन है इसको जो है वो मनाने में मेरे श्याल से कोई मजबी स्कॉलर तो नहीं हूँ लेकिन विएंगे मुसलिम भी मैं समझता हूँ कि ये वैलेंटाइन डे एक अच्छी चीज है बेशक इसको मनसूब कर दिया गया है किसी नॉन मुसल ज़ादा जो वैलेंटाइन डे से भी बढ़के जो अपनी खातुने खाना से मुहबत का जो दर्स है वो हमें नभी अकरम सुल लाह लेवाले बेस्लम की तालिमात में मिलता है वो मेरे खाल से वैलेंटाइन से कहीं ज़्यादा है और उसको पढ़ने की जुरूँ दूरत है आपकी जो अज़वाज मुताहरात थी उनके साथ आपकी जो रिलेशन्शिप थी वो किसी भी वैलेंटाइन डे को स्टौडी करने से उसके बार आप उसको स्टौडी करें तो आपको लगएगा कि तो हजार वैलेंटाईन डे बी हो तो जो उनकी आपस में कौरिडिनेशन तो अगर हम मतलब उनकी जिन्दगियों का मुतालिया करें हजरत आईशा सदीका रजियालाह के साथ उनकी जो महबत थी जो उनका प्यार था जो उनकी आपस में एक शवकत के मामलात थे और वो हमारे लिए पुरे का पूरा दर्स है वो सारी दर्स है मशले रहा है बिल्कुल एश्दाबै वेलेंटाइन डे डे बिल्कुल आज़ एहलाह को मैरे इस लिए पावर करा की कितनी एहम है इह फॉन को ये कितनी आहम हैं पितनी उनको तो इनको यह चीजरमत्शन होती है तो विल्कुल हो जख़ती है जो अज के खास दिन मॉकई की बात हो तो आज आपने अ सुबह का वक्त है तो वैलेंटाइन डे जो है वो तो शाम तज के लेगा तो मैं तो जाहिर है अपना शौप पे बैठा हूं काम के सिस्पले में लेकिन मैं जाहिर जाओंगा तो नॉर्मली तो फूल ही गिप्ट किया जाता है इस दे के हवाले से लेकिन इसको जो है वो हम जो जो अन्मेरिट लोग है या जो अभी बिलकुल नौजवान है यंग है उनको इस तीज से जो है वो ये वैलेंटाइन डे की सारी खाहिशात सारे ज़बाच जो है वो अपनी शरीक हयात के इंतजार तक जो है वो मैदोत रखनी कहीं है और जब उनको शरीक हयात मुश्र हो त करने तवस्ता के तुछ चैनल के तुछ से आपके तुछ से रिक्वेस्ट करना चाहूंगा जिए बहूत अच्छी चीज विजसको ज़रूर मनाएं लेकिन आप यह देखें आप मनाने के अहल हैं गो ने यह तरही हिसले के लिए ये म 많이 अह्लिया कर जो है यह एक स्पेसिफ第 जो अगर आप वैलंटाइन डे को मकसूस करके बात करेंगी तो फिर ये तो महबत के इजहार और खास तो पर जो निया बीवी की जो महबत है या जो जिसके आप महबत करते हैं प्यार करते हैं ये उसके साथ क्योंके मनसूब है तो इसको फिर उसी के साथ उसी रिष्टे के सा रहे चाहिए नहीं को हुषित रहा है लेकिन इसे वैलटाइन देना का इस आप महबत में एक दूसरे को कोई फूल दे रहे हैं, कोई तुफे तहाइफ दे रहे हैं, कोई चॉकलरेट्स दे रहे हैं, लिडिया गाईन wyst 뉴스 को दे, सुछ है लगंगा तो यह वर ऑनिन दोफ खास को प्रदकूल मैं हमेशा अपनी मदर को जो है वो वैलन्टाइन डे पर गिफ्ट करती हूं कभी कोई पर्स कभी कुछ उनके ड्रेसिंग में उनको पसंद या कुछ भी तो हमेशा है या फूल भी तो कोशिश होती है कि कोई ऐसी चीज गिफ्ट की जाए जो उनके काम आयर वो फॉरेवर उन लड़के लड़किया बाहर जाते हैं इससे मुझे भी प्राब्लम है कि यह ऐसा ना करें शादी से पहले आप जो है वो यह मामलात ना करें भी और कॉलर भी हमारे साथ लाइन पे हैं जी लाइफ कॉल के त्रू प्रोग्रम में आप शामलेकूं असलाम जी जी कौन बात करे हैं कहां से जी मैं राशिद बात कर रहा हूं फैसलाबाद से जी जी राशिद आप और ये वैलंटाइम दे के बारे में गुफ्तूगू हो रही है और मेरी फैमली आपका प्रोग्रम बड़े शोग से देखती है बहु हुआ हम और माशाला बड़ा अच्छा प्रोग्रम कर को इसे जी मेरे मेरे मेरा से जी ञंड़ी देखती हैं मैंमेर् अच्छा परった हैं तो इसमें आप क्या प्रघ्वे कंगे हैं ये महबर तो तब ही आफ्य है जब आपकी टारि जी आपको अच्छी रखती है न गिसे फेम्रे पर आप और हो उता हुआ ह हम जा घए मारे माहमला जब इतनी महंगाई में आप कोई पैसा नहीं है और आपको ये पता है कि आजकल के जो रिक्ते हैं वो भी पैसे सी चलते हैं वो बात तो थीक है लेकिन इसके सासथ ये भी तो देखे ना ये जो मुझूदा कूमत है इनोंने का था कि हम गरीब आम के ये कर दें ये वो कर दें रहे हैं जो वैलन्टाइन देः तो तभी बनेगा ना कि या जब हमारी जय में कुछ होगा सही सही जब हम रोटी को तरस रहे हैं हम अनी खाने पीनी की इसया को अश्या को तरस रहे हैं तो वेलन डेइन डे नाए ये तो मैं कहनी हूं कि पाकिस्तानी अवाम फिर भी वैलन तो वो थोड़ा सा एक टाइम अगर आप इस फ्रिस्टरेशन से निकल के थोड़ा सा प्यार महबब्थ से बच्चों के साथ और बेगम के साथ उने एक ठूल का तो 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 मेरा खाले थोड़ा सा रिलेक्स तो मिल जाता है ना रिलीफ मिल जाता है लेकिन मैडम वो बात फिर अपनी फैमली को देखेगा, वो महबत का दिन तो रोज का है, अगर आप अपने बच्चे से, या अपने बच्चों से, या पनी इसी से, या अपनी मां से, या पनी बहन से किसी दे प्यार करना चारें, इसके लिए ताइम मुकररण तो निए है न, सही है, सही है, बिल्कुल कि मैंड ya संच सकता है किvene गुणा कि तोड़ जा पूल को चाप sido. Thoड़ था हुज़ेंगे क्या मतलब टैंश्ट परिशानिया थो चलनी है अगर तोड़न रिल खोलाह रिलाक्ष अर लिफ आम को मिलता है कि किजंगे तोड़で पूल में पूला का देलिया कि मेरे शाब के टो डेली का वालंटाइझ देए aan से शोर पांके लिए प्रॉमिस करें। तो वो हमेर साथ लड़े गाई ना, तो इससे बेतर जी है कि हम प्रियार से जा कि जा कि प्रियार कर लेकम, वड़ाएं देया तो देया है। यह मैज तुम अच्छा खाना पकादो, यही वیलेंटइन दी है यही है बालिफिण डिया और प्चों से प्यार कर लेते हैं, यही है बादा से यही यही वालिफिट मारे प्रोग्रां वाली प्रोग्राम को यह करने का मकसद है बहुत शुक्रिया आपका, वह उप्यार के शिरीक अपने बहुत अच्छी बाते की आपने लोगों को बहुत अच्छा मश्वरा भी दिया और ये भी बताया कि वाकी एक मजदूर पेशा जो बन्दा जिसने डेली के पैसे कमाने हैं, वो तो फूल में पैसे जाया कर देगा, तो वो फिर अपने बच्चों के लिए जो है वो रोटी और का पंदू बस कहां से करेगा हलात इतने खराब होगे हैं कि लोगों के दिलों से खुशियां बिलकुल खतम हो गई हैं वो किसी भी खुशी के दिन को या किसी भी ऐसी चीज को मनाना नहीं चाहते हैं क्या वो फ्रिस्ट्रेट होगे हैं उनके माइंड जो है उन्होंने अपने आपको इतना तकलीफ और परेशानी में मुबतला होगे हैं कि उन्हें दूसरी कोई चीज नजर नहीं आ रही है तो इसमें भी अगर कोई पाकिस्टानी कौम हमारे यंग्स्टर कोई यंग्स्टर हो और जी उसने जाए वो आज डेट पर जाना और उसने किसी को वेश करना तो वो भी कॉल कर सकता है भाई मी क्या कर सकती हूं मतलब आप लोग उनको भी साथ लेके चलना पड़ेगा ना पार्टनर बनाए और फिर उनके साथ सारी जिंदगी कुसारने का एक अच्छे तरीके से जाए वो उसको करें ताकि आप लोगों के लिए आपको आगे आने वाले वक्त में परिशानी का सामना ना करना पड़े टेलिफोन लाइन ओपने जराब आप हमें कॉल कर से हैं पार्षित वालों से घर से अपने बचों से अपनी बीवी से सबको मौबत उती है बट जो तबदीली का नारा लगा के हकूमत हमारे मुल्क में आई और उन्होंने कहा कि हम अवाम को रिलीफ देंगे और उन्होंने रिलीफ देनी की कोशिश भी की है पैसा भी नहीं कि कोश आज टुडे गेस्स सेग्मेंट में आप हमारे महमान हैं आप हमें लाइफ कॉल कर सकते हैं आप लाइफ प्रोग्राम में लाइफ हमारे साथ जो है वो बात चीत कर सकते हैं आज कुछ भी कहना चाहें आज आपका दिन है आप महंगाई पे बात करना चाहते हैं आप अपनी किसी को मैसेज करना है तो आप उस पे भी जो है वो कमेंट लासमी जो है वो दे सकते हैं तो ऐसी कोई बात नहीं है जिन्दकी तल्ख जरूर हो जाती है लेकिन जो है वो इस जिन्दकी को थोड़ा असानी की तरफ लेकर आए अच्छे जी मुहमद शेजाद है हमारे साथ कॉल लाइफ कॉलर हैं देखते हैं कहां से बात कर रहे हैं अरज wspól जो हुआ से बात कर रहे हैं अफुरा नैजू मेडम कैसेiera they are all that I'm कि क्या कहीं ओप-हह stinho मोफद बांटनी चाएंगे हम अपने लवस के लिए करें हम हम अपने महथ करके वालदेन से मुहथर कर सकते वो तो ह हर रोज इचल के उसका दिन नहीं होता और आप देखें कि मुहथर करा भी नहीं मुखबत लो हर लंफा हर टाइम जो है वो दूसरों में बाइन चाहिए खुस्ष़्यां बाइन चाहिए और मैं तो यह कूंगा कि इस दिन को सिर्प एक दिन के लिए मखसोस नहीं करना चाहिए हुआ हर देमिजिडिने कुछ दया चाहे हैं तु किसी को कोई मेसिकेस देना चाहें मैं अपर झाली हुझा यूची अपना बहुत अज़ कर सकती हुआ तो नहीं है कि अथ कि अधन खुची अगरा हुआ है तो इसी चीजे लोगों को सेखने हैं दिन चाही है वोग्छ शुक्रिया शदादाभगा का यूपन को नहीं चाही है मुझे भी आपका फीड़बै किसी तरह मिलेगा जब आप लाइफ कॉल के जरीए जो है प्रोग्राम में शामिल होंगे जब आप मुझे बताएंगे और आगे आने वाले टाइम में भी इंशाला जो हम एक सेग्मेंट स्टार्ट करेंगे जिसमें हम आपके मसायल आला हुकाम तक पहुंच आएंगे आपकी लाइफ कॉल के थूप तो वो भी इंशाला जल जो है उसको स्टार्ट करने का हमारा प्रोग्राम है इसी के साथ मुझे भी ब्रेक लेनी है यहां ब्रेक के फौरी बात वापस आते हैं और फिर आपसे बात करते हैं जी मैं हूँ फैसल पाश्मी मैं हूँ तावि दानवर मैं हूँ हमजा चोतरी मैं हूँ शहजाद एहमर मैं हूँ अनिता सहर मैं हूँ अली तारी मैं हूँ शहीन अश्रफ शजरूतीन मैं हूँ शिराज निस्सार क्राइम कंट्रॉल करने के लिए पुलिस क्या कर रही है मैं आप तक पुंचाओंगी हलात हाज़ा की तेज़ ख़गर अधिया ने किसे दिया रलीफ और किसका केस हुआ ताक्तुन का शिक्त खवातिन जिन्दगी के किस-किस चौबे में आगे पड़ रही है हुकमरानों और अफसरशाही के बंद अफातिर में अवान की तक्दीब के क्या फैस्पे हो रहे हैं इंसानी हुकूब क्या होते हैं और कहां इनका इस्तेहसाल हो रहा है मैं हूं मस्लूमों की आवाज मैं हूं स्टूलेंट्स की आवाज मैं हूँ खमतीन की आवास मैं हूँ नौजवानों की आवास खेल के मिदानों में क्या हो रहा है शोबिस्ती अच्छी और दर्मागरों खबरे मैं आपको रखूंगी बाहबर फैशन के हर बदलते अंदाज के साथ मैं रखूंगा बाहबर पंजाब के एवानों में होने वाली हर एक कानुसादी से कौमी बैनलक्वामी खबरें तज्जिये पहुचाएंगे आप तक बारवक्त और बताएंगे पसे पर्दा क्या हो रहा है क्या होने जा रहा है हम हैं अबाद टीवी टुड़े खबर बक्त कहने जबूरियत, सियास्त और हालात हाजरा रियास्ती अदारे और अवाल की खिस्मत आज का दिन, आज की हुकूमत, आज की सियास्त, आज की अदालत खबर, तज्जिया और बेलागत अबसरा जानिये प्रोग्राम, सजाद मीर के साथ क्या हो सकता है, क्या होने वाला है मैशत, सियास्त, खारजा पॉलिसी, सेहत, इंसाफ और तालीम का मियार, पाकिस्तान के कौने कौने में हर वाके की हमें खबर है, क्योंकि हम हैं हर जगा मौझूद टीवी टुडे, खबर सबसे पहले मैं हूँ शहीन अश्रफ और मैं आपको बताऊंगी कि खबातिन जिंदगी के किस-किस शोबे में आगे पड़ रही है क्योंकि खबर सब्से मेरे हैं वादियों से वसेब तक मरघजारों से कुहसारों तक जीलों से चटानों तक साहिलों से रेकजारों तक पाकिस्तान की एक ही आवास एक नई उभरती वहचान टीवी टुडे खबर सबसे पहले डॉविल करोना वाइरस नया वाइरस है जो सबसे पहले चीन के शहर वोहान में नमुदार हुआ अब तक की मालूमात के मताबक ये वाइरस जानवरों से इनसानों तक पहुँचा और अब एक इनसान से दूसरे इनसान में मुंतकिल हो रहा है इसकी अलामात में बुखार, खासी, जिस्म में दर्द और सांस लेने में दुश्वारी शामिल है बीमारी शिद्द की सूरत में नमुनिये की शगल इक्तियार कर सकती है अगर किसी ने गुजश्चता 14 दिनों में चीन का सफर किया है और ये अलमात जाहर हों तो करीबी हस्पताल से राबिता करें पाकिस्तान में अभी तक कोई केस सामने नहीं आया ताहम हकूमत पाकिस्तान हर मुमकिना हंगामी सूरत इहाल के लिए तैयार है मुल्क के तमाम दाखली रास्तों पर मुसाफिरों की स्क्रीनिंग और मुमकिना मरीजों की देखबाल का मुकमल इंतजा मौचूद है याद रहे मतासर अफराद में से 98% लोग सहतियाब हो जाते हैं और ये कि हर जुकाम, बुखार और खासी नौवल करोना वाइरस नहीं अवाम से दरखास्त है खासते और चींकते हुए मूध धापे इस्तमाल के बाद टिशू पेपर कुड़े दान में भैंके हाथों को अकसर साबून से कमज कम 20 सेकंड तक धोएं सफाई का खास खयाल रखें मजीद मालूमात के लिए www.nhsrc.gov.pk पर विजिट करें ख़बर की कोई सरहत नहीं कब कहां क्या होने वाला है आज कहां क्या हो रहा है कौमी और बैनोलक्वामी स्यासत पल-पल बदलते हुए हालात पर तब्सरा और हर वो खबर जो अभी तक है पसे परता जानिये वैसल बट से प्रोग्राम ओपन सीक्रिंट मैं हूँ अनिता सहर और मैं रुकूंगी आपको बाखबर और बताओंगी इनसानी हको क्या होते हैं और कहां इनका इस्तेहसाल हो रहा है क्यूंके खबर सबसे पहले क्या आप अजाद हैं आजाद रहें आप लोग इस बुल्क पाकिस्तान में अपनी अपनी इबादत गाओं मस्यदों या मंदरों में जाने के लिए हमारा उसूल हमारी सहाफत इंसानियत इस्लामियत पाकिस्तानियत टीवी टुडे खबर सबसे पहले मैं हूँ अली तारी खेल के मिदानों में क्या हो रहा है मैं रखूंगा बाखबर सबसे पहले वेल्कम बैक नाजरीन जैसे के हम ब्रेक पे जाने से पहले आपकी लाइफ कॉल्स ले थे आपको वेलेंटाइन डे के हवाले से जो है वो अपने मेसेजिस अपने दिल की भडास भी निकाल रहे थे जाहर है कुछ लोग जो इस वक कम पैसे कमाते हैं और जादा खर्चेयाँ उस हावाले से जो है वो परेशान हैं तो वो कहते हैं उम क्या वैलेंटाइन डे मनाएं हमें क्या पता कि हुशी क्या होती है हम ना पने बच्चों को रख रख सकते हैं ना उनको दोवा की रोटी स चल रहे हैं, जहां लोग फरस्ट्रेट हो चुके हैं, खुशी के दिन को भी वो जो है, वो कुछ नहीं समझते हैं, वो कहते हैं कि ये कोई दिन नहीं है, बिंगा मुसलिम, अगर मुसल्मान हम बात करें, तो ये दिन वाके ही कुछ नहीं है, हम किसी पादरी के नाम पर कोई दिन जो है, वो सैलिबरेट नहीं कर सकते हैं, हमें ये चीज़ लाओ नहीं है, कहीं नहीं लिखा कि मुहबत का एक खास दिन है, हर जगा ये लिखा है कि अल्ला मुहबत है, अन्ला के बंदे मुहबत हैं, उनसे मुहबत कीजिए, उनके रास्ते पर चलिए, ताकि आपके आ अन्सूब किया गया है और वहाँ से आपको शीरिनी मिलती है मीठा मिलता है वो कुछ चौकलेट्स और कुछ इस्तरां की चीज़ें मिलती है तो ये दिल की कहसी आथ हैं ये महबत की मौामलात हैं कोई अपने लगात के साथ कोई अल्ला-वालों के साथ असूसियेट है उनसे महबत के में जो है वो उनके अंदर है और कोई जो है वो दुनिया वालों के साथ महबत में घर्ख है जो अपनी सारी परसनालिटी को जंग लगा कर बैठे हैं कोई किसी लड़की की महबत में पागल है तो कोई किसी लड़की की महबत में पागल है लेकिन कोई अगर किने खाहरे दिखा दिता है कि सोच कहां से कहां पहुंच जा ती आज हमारे यंग्स्टिस को इसी सोच की जुरूरत है इसी मौम लाँख की जुरूरत है कि एक दूसरे के पीछे अपने टाइम वेस्ट मت करें जो आपको पसंद ़ियं उसे अला से मांग लिजे अपने अल्ला के साथ अपना तालो कितना मजबूत कर ले कि जिसे आप महबत करते हैं अल्ला आपको खुद ही कह दे कि ये लो ये तुम्हारी चाहत थी अगर तुमने किया वो जो मेरी चाहत है तो मैं बख्च दूँगा तुम्हे वो जो तुम्हारी चाहत है तो कितनी खुल्सूarat बात है अगर आप यह जो है वो बात पढ़ें इस थीष कुथ़ी को पढ़ें तो आपको यह समझ आती है कि अल्ला की चाहत मेरीी ही बंदे की चाहत है और अगर बंदा अपनी चाहत को अल्ला की चाहत के अवाले कर देता है तो फिर वापको बख्ष देता है जो आपकी चाहत है तो अपनी चाहत को अल्ला से मांगिए और जो अल्ला से मांगते हैं वो फॉरेवर होते हैं उनकी फॉरेवर फिर बात चलती है अगर वो शादी भी कर लेते हैं तो उनकी शादी भी कामयाब होती है तो इसी तरह से महबत के इस खास दिन को अपने हस्फरेंट के साथ, अपनी बीवी के साथ, अपने पच्चों के साथ, अपने माबाप के साथ और आगर आप किसी को पसंद करते हैं तो उसे अपनी शरीक हैयात बना के उसे आईए, बहुत आप खुशी और सकून मैसूस करेंगे, लाइफ कॉलर भी हमारे साथ मौझूद है, लाइफ कॉल्स पे जो हम आपकी लाइफ कॉल्स पी ले रहे हैं, बात भी हो रही है, आप अपने व्यूस और भी हमें जो हमें बता रहे हैं, और हम आपकी व्यूस सुन भी जो दिल करता है आज आपका देने, आज आप क्यास्त है। जो दिल चाहता है, वात आप मुझे से कर सकते हैं, प्रोग्राम के हमाले से आप कर Mia करना काना चाहते है out मैं मुहमेद समीर बात कर रहा हूँ लाहोर से जी समीर कैसे आप? मैं ठीक ठाक, आला कर शुकर अच्छा समीर ये बताईए आज वैलन्टाइन डे के हवाले से आप कुछ कहना चाहते हैं कोई मैसी देंगे? वैलन्टाइन डे एक मोहबत भरा दिन है, इंसान मोहबत का इसाहर करता है अपनी लवर से अपनी वैलन्टाइन से और मैं आपको यही काहूंगा कि आपका प्रोग्राम मुझे बहुत अच्छा लगता है और आप अपनी वैलन्टाइन को एक मैसी देना चाहता हूं आई हो मेरी सिंदगी तुम बहार बनके, मेरे दिल में यो ही रहना, तुम प्यार प्यार बनके छो जो बहार बनके यह उसे बहार बनके रहना चाहिए भजानी को प्या है बिल्कुल ठीक है और कुछ कहना चाहें अब्लभेश बहार बनके रहना मेरे भ्लुट allora मैं वह एका से बहार बनके लिजाएगे खाहें भीवोग्स जब हैसे ज़ए ज़ए पस्टेता है अच्छा मुहबत बांटने की चीज़ है, मुहबत अपने पास रखने की चीज़ नहीं है मुहबत को आप पॉजिटिविटी में जतना अच्छे तरीके से बांटना चाहें उसको बांट सकते हैं आपके साथ काम करने वाले कुलीक्स, आपके वर्कर्स, आपके ऑफस स्टाफ, आपके घर वाले, आपके दोस्त, यह सब मुहबत के हगता है और ये महबत वो नहीं होती है कि एक आप किसी के साथ जो है वो परसनली इंटाच होंगे तो ही आप किसी साथ महबत करते हैं महबत एक जजबा है एक इजब और रिस्पेक्ट का रिष्टा है और जब ये इजब और रिस्पेक्ट जो है वो जिससे भी आपके दिल में होती है आप उसके लिए महबत का जजबा जो है वो रखते रहते हैं महबत को उमने इस पैसिफिक ना लड़के और लड़की के होती है अगर वो किसी से महबबत करते हैं तो उसके लिए भी जो है वो वो मामलात और हलात और वाकियात जेखने चाफ यह पड़ते हैं जी हमारे सतलाइम पे कौन मुझूद है? असलाम अलेकूम असलाम आइसा बात के रही हूं जी अभीना केसी है ठीक है आँ जी मैं पिल्कुल ठीक हूं आईशा आप केसी हैं? किस जगा से बात करी हैं? शुक्तर लपारका मैं ठीक हुआ श Haghar से बात करी आ आपका लगत है अकार की क्या 味ता लगते है I like this तैके समत आप लगता है बहुत है मुझे ब्हुत इशार मुथा लगता है आपका प्रोम हूं चाहे लूनिंग है और आपका लाषटा है और आपको लगता है मुझे आपका प्रवशन देखनां है। आप मेरी आप मेरा शो। ि आपको रूपीटी है। जहाबात है। अज्बरों को तो सब देखती है। क्याबात है। बहुत शुक्री आपका ये आपकी महबत है आपकी चाहत है। टीन श्कॉल थे वह कुछ करते हैं कि यह अनुसके साथ मुझ आखनें के साथ हूआ उनको पूल देए और जो नुमलिड़, और जो मिधा, तिए नुए नुए पूलिड़, नुमलिड़ियों। उनके बच्ची है वो अपने बच्चों हमारे हमें तुशा इंद आप मैरेड हो आप मेरेड ओ इसे तो कोई मैसे देना चाहोगी एपने बेबी को अपने हस्बंड को क्या बात है क्या बात है और नभीया मैं आपको यह के नोचोंगी याज वालें लिधी तो फ्राइडीं दें होता है। बिल्कुल इस्लामिक की होता है और मैं अनात खौंक जो हजरात को बुलाती हूँ आप मेरा टुड़े रॉक सेग्मेंट जो है वो अगर देखते हैं तो फ्राइडे वाले दिन आपके पास आउने आपके सामने बशूँ और आप सेखा बाइड के गुष्तको करों और नात भी पड़िए लेकिन अभी फिल्हाल अभी मैं कॉल करूं तो मैं आपको दो तीन शायरी सुनाने चाहुगी आपको नात सुनाना चाहती है बिल्कुल सुनाईए माशा आला जी चुंका मंघघतायों। जो मंघघतायों। जो फिलाइब दिले टुएएब। पुल ते पन्हों का मंगता हो जो मंगता लाहीं हाने डयते है लिहहा बाल माधीन přेभाई माशाइलाा माश्याद हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 हु सुभार अला, सुभार अला इशा, बहुत खुबसुरत आवाज है, माईशा अला आपके, आपको और तौफीक अता फरमाए, कि आपकी महबत अला और उसके रसूल के साथ इसी तरह जुड़ी रहे, और आज महबत के खास दिन के मौके पे, जो आपने ये खुबसुरत नात म जरूर हम आपको बलाएंगे, आपके खास बिल्कुल ठीक है, मैं आपका नमबर जबनी टीम को दे दे देती हूं आइशा और आपने जरूर हमारे प्रोग्राम में आना है, मैं टुडे रॉक सेग्मेंट में आपको बलाओंगी जुम्य वाले दिन, और पिर इन्शाला मैं बहुत आपका शुक्रिया अदा करती हूं बहुत शुक्रिया आपके कॉल करने का और नाजरीन इसी के साथ जो है वो जाहर है के प्रोग्राम का वक्त भी जो है वो एक्ताम के तरफ है और काफी वक्त आपका आज लिया, आज मेरे महमान आप लोग थे, आईशा ने बहुत अच्छी नात सुनाई और बहुत ये मामल चाहर है और बहुत लिगाले में बहुत लुख करने के आप लिया आप लोग दू को बहुत लिया तरफ है की जो है आपकी फैपली जो लोग अपनी फैमली से महबबत करते हैं वो दुनिया में कभी नाकाम नहीं होते वो दुनिया में कभी तकलीफ और परिशानी में नहीं होते इसलिए मेरी आप तमाम लोग उसे ये गुजारिश है कि आज मुझे से प्रामिस कीजिए आपकी सारी महबध आपकी फैमली के लिए है और अब कोई आपकी फैमली के लावे आपकी महबध में जो है वो शरीक नहीं होगा और जो शरीक हैं उन्हेंếu आप अपनी फैमली का हिस्सा बना लें ठीक है ना उसकी साथ इसलिए इजाज़त चाहती है अजादिय साफ़त मगर सिम्मदारी के साथ TV Today खबर सबसे पहले नई सूप नई आगाज नई बात नई आंदाज अलाते हासरा की खबर इंसानियत, एहसाद और जस्पार लोगों से मुलाकार ओगी, सच बात अवाम की बदहाली और हकूमत के अक्तामार Today morning, Dr. नभी खाली की